और इस वक्त की एक बड़ी खबर जानिए, उत्तराखंड हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़कर बारह हो गई है। बद्रीनाथ हाईवे पर अलकनंदा नदी में मिनी बस गिरी थी। हादसे में चौदह लोग जख्मी भी हुए थे। घायल लोगों से मिलने सीएम धामी ऋषिकेश के एम्स अस्पताल भी पहुंचे। और वो जो संख्या है, ये हादसा कितना बड़ा था पहले आप इस तस्वीर से समझ लीजिए। बस जो आपको दिखाई दे रही है, लोग आपको कितने छोटे छोटे दिखाई दे रहे हैं क्योंकि ऊपर से लिया गया ये वीडियो है। बस ऊपर से नीचे गिर गई थी और इसमें बारह लोगों की मौत हो गई है। अब तक की ये अपडेट है। जो घायल हैं उनका इलाज चल रहा है। हालांकि सीएम धामी ने जांच के आदेश इस मामले में दिए हैं। बद्रीनाथ हाईवे पर अलकनंदा नदी में ये बस गिरी और उसी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। यह हादसा किस कारण से हुआ, अब जांच के बाद जब रिपोर्ट आएगी तो पता चलेगा। फिलहाल चौदह लोग इस हादसे में जख्मी बताए जा रहे हैं। जो सीएम धामी हैं वो भी ऋषिकेश के एम्स में घायलों से मिलने के लिए पहुंचे हैं। तो ये इतना बड़ा हादसा, ये जो बस है बताया जा रहा है कि नोएडा से जा रही थी। ऋषिकेश एम्स में घायलों का फिलहाल इलाज चल रहा है। अब दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर चलती हुई दिखाई दे रही हैं। एक तस्वीर जिसमें हादसा हुआ, दूसरी तस्वीर जिसमें सीएम पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो जाकर जो घायल हैं उनका हालचाल जान रहे हैं और स्थिति का जायजा ले रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा हादसा, दुखद हादसा, बारह लोगों की मौत हो गई है, चौदह लोग अभी भी जख्मी बताए जा रहे हैं। पुष्कर सिंह धामी एक्शन में हैं, उन्होंने जांच के आदेश दिए हैं। जो मृतक हैं उनके प्रति संवेद दुख व्यक्त किया है और वो परिवार के प्रति संवेदनाएं भी व्यक्त की हैं। उसके साथ साथ ऋषिकेश एम्स में वो फिलहाल जाकर जो घायल लोग हैं उनसे मुलाकात भी कर रहे हैं। चौदह लोग जख्मी हुए हैं और बारह लोगों की मौत हो गई है। तो उत्तराखंड हादसे में मरने वालों की संख्या बारह हो गई है। बद्रीनाथ हाईवे पर अलकनंदा नदी में ये मिनी बस गिरी थी, चौदह लोग इसमें जख्मी हैं। घायलों से मिलने के लिए सीएम पुष्कर सिंह धामी एम्स अस्पताल पहुंचे हैं। और इसी बीच एक और अपडेट आ रही है कि दो लाख के मुआवजे का ऐलान प्रधानमंत्री ने किया है। पीएम मोदी ने दो लाख के मुआवजे का ऐलान किया है। ये बड़ी अपडेट हम आपको बता रहे हैं। मृतकों के परिवार के लोगों को दो लाख का जो है दो लाख की राशि मिलेगी और जो घायल लोग हैं उनको पचास पचास हजार रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। ये बड़ी अपडेट इस घटना से जुड़ी हम बता रहे हैं। दो लाख मृतकों के परिजनों को और पचास पचास हजार रुपए जो घायल हैं उनको मिलेगा। ये बड़ा हादसा हुआ, इसमें बारह लोगों की मौत हो गई है और चौदह लोग अभी भी घायल बताए जा रहे हैं। खुद उत्तराखंड के सीएम जो पुष्कर सिंह धामी हैं वो घायलों का हाल जानने के लिए ऋषिकेश एम्स पहुंचे थे। और ये तस्वीर जो आपके टीवी स्क्रीन पर चल रही है ये उस वक्त की तस्वीर है जब पुष्कर सिंह धामी ऋषिकेश एम्स में जाकर मृतकों का हाल चाल जान रहे थे। दूसरी तस्वीर हम तब की दिखा रहे हैं जब उनका रेस्क्यू किया गया था। जो कुछ स्थानीय लोग थे जिन लोगों ने देखा वो भी रेस्क्यू के लिए आ गए थे। एस डी आर एफ की टीम पहुंची थी और तब वहां से लोगों को निकाला गया, लेकर आया गया, अस्पताल में भर्ती कराया गया। उस वक्त की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं।
ABP news आपको रखे आगे।